palace on wheels के महारानी स्वीट रेस्टोरेंट में इस समय मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से नक्काशी से लेकर सारी चीज़ों को इस तरीके के से व्यवस्थित किया गया है जैसे कि हम किसी महल में मौजूद हों। और आप आ, इस समय अपनी नज़रों में देख रहे होंगे कि किस तरीके से एक ट्रेन के अंदर इस तरीके का रेस्टोरेंट बनाया गया। हमारे साथ अ, अ, सुरेश जी मौजूद हैं जो कि शेफ हैं यहाँ के, उनसे बातचीत करते हैं। सुरेश जी, मेहमानों के लिए क्या खास व्यंजन है? क्या रजवाड़ों के नाम पर जिस तरीके से तमाम बोगियों के नाम हैं, तो खाने में भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं?
नहीं, खाने में सर जैसे अपने विदेशी पर्यटक ज़्यादा करके आते हैं अपने यहाँ पे, तो उनके हिसाब से उनकी पसंद का खाना हम लोग रखते हैं। उसके बाद में जब हम लोग आगे राजस्थान में एंटर होते हैं तो राजस्थान में जो राजस्थानी खाने होते हैं वो रखते हैं। बाहर के जो फ्रेंच आते हैं तो फ्रेंच टाइप का भी रखते हैं, मुगलई रखते हैं, हर तरह की डिशें रखते हैं हम लोग। वेज नॉन वेज हर तरह की चीज़ें होती हैं। हर टाइम में कम से कम सात आठ तरह के सैलेड होते हैं, कम से कम बीस पच्चीस तरह के खाने के आइटम्स होते हैं, जिसमें मतलब हर किसी को कुछ ना कुछ पसंद आ ही जाता है सब चीज़ में।
जी।
जी।
सुरेश जी, एक बार किचन अगर आप दिखाएं हमें कि किस तरीके से यहाँ किचन है और किचन में किस तरीके से काम होता है। हम आपको किचन में लिए चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर व्यंजनों को बनाया जाता है। तो आपको अपने साथ लिए चलते हैं। देखिए ये यहाँ का किचन है और यहाँ पर फ़िलहाल तैयारी चल रही है क्योंकि ट्रेन कुछ ही देर बाद यहाँ से गंतव्य के लिए रवाना होगी। तो तमाम जो लोग हैं वो किचन में अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। कहीं पर रोटियां बन रही हैं तो कहीं पर आप देख सकते हैं कि सैलेड है, यहाँ पर सैलेड बनाए जा रहे हैं और कुछ इस तरीके से चीज़ों को यहाँ पर सजाया भी गया है। आपको दिखलाना चाहेंगे कि खासकर सबसे पहले सैलेड की बात की जाए तो सैलेड हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर ये जो सैलेड है आपको नज़र आ रही होगी कि यहाँ पर बनाई जा रही है। आ, क्या खास है सर इनमें अगर बात की जाए?
ये चिकन मेयोनीज सैलेड है, चिकन मेयोनीज सैलेड ये अपने स्नैक्स के लिए है।
जी जी।
चीज़ चेरी पाइनएप्पल स्टिक।
इसको किस इस तरीके से क्यों सजाया गया है, कोई खास वजह?
बस सजाने का ख़ास वजह ऐसा कुछ नहीं होता है, बस अच्छा दिखने के लिए, गेस्ट को का मन भा जाए इसलिए होता है।
जी जी जी
बाकी अब इसमें से एक पिक निकालेगा आदमी और उसको खाएगा।
जी जी। तो इस तरीके से लगभग सात से आठ सैलेड रहती हैं।
हाँ सर, बिल्कुल सर।
और अगर खाने की बात की जाए तो कितने व्यंजन बनते हैं एक बार में?
खाने में सर जो फॉरेनर खाना होता है, अपना विदेशी खाना है, उसके कम से कम सात आठ आइटम होते हैं। सात आठ आइटम अपने इंडियन खाने के होते हैं। तो जिसको भी जो भी पसंद आता है वो अपना खा सकता है।
कुछ अलग डिमांड आती है आपके आपके पास?
उसके साथ हाँ बिल्कुल आती है। अगर गेस्ट अपनी तरफ से कुछ बताता है तो वो अपनी तरफ से हम लोग बना करके उसको देते हैं, जैसा भी वो बताते हैं।
तो आप समझ सकते हैं कि इस ट्रेन में खाने की अगर सुविधाएँ देखें तो किस तरीके से है और पटरियों पे दौड़ते इस महल में आ, रेस्टोरेंट दो हैं, एक महारानी स्वीट है, दूसरा महाराजा स्वीट है। यानी कि जब जो यात्री इसमें रहेंगे उनको खाने के लिए तकलीफ़ ना हो और दो रेस्टोरेंट लगातार यहाँ पर सुचारू रूप से चलते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि अगर लोगों की कोई ख्वाहिश है किसी व्यंजन को लेकर कि उनको चाहिए कि ये व्यंजन हमें चाहिए, तो तुरंत किचन से उस व्यंजन को बनाया जाता है। और ख़ासकर जो फॉरेन से आए हुए लोग हैं, क्योंकि फॉरेन के लोग भारतीय परंपराओं से को काफ़ी करीब से देखना चाहते हैं, राजा रजवाड़ों की ज़िंदगी को देखना चाहते हैं, इसलिए इस ट्रेन में इसका विशेष ख्याल रखा गया है। पटरियों पर दौड़ते महल की अगर बात की जाए तो इसका ये दूसरा रेस्टोरेंट है जिसे महाराजा स्वीट कहते हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ अंदर जो रोशनी है बेहद खास है। खासकर चांदनी रात में जिस तरीके से चाँद की रोशनी में आप ज़मीन को देखते हैं, कुछ ऐसी स्थिति फ़िलहाल आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आप पूरे तरीके से इसके, इसको स्काई ब्लू और वाइट कलर से इसको बनाया गया और इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है जैसा आपको लगता हो कि आप चांदनी रात में मौजूद हैं। और कुछ इस तरीके का ये स्वीट रेस्टोरेंट जो है महाराजा वो नज़र आ रहा है। हमारे साथ कुछ पर्यटक हैं जो इस ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं। आ, सर कहाँ से आए हैं आप?
USA.
यूएस से आए हैं। आ, अगर बात की जाए सर, आ, पहली बार आपका एक्सपीरियंस है या इससे पहले भी आपने इस ट्रेन में ट्रैवल किया था?
No, this is the first time.
First time.
Yes.
Ji
And we are celebrating our 50th wedding anniversary in Golden pa- this uh, Palace on Wheels.
Ji fifty.
50 golden anniversary, wedding anniversary.
आप समझ सकते हैं कि पचासवीं शादी की सालगिरह आप आपने आखिर इस ट्रेन को ही क्यों चुना सेलिब्रेट करने के लिए अपनी anniversary?
Our first uh, was to go on a cruise in Pana- Panama Canal, but we had a hurricane in Florida, so we quickly made a plan. So this was our uh, second choice, but we heard about it and we wanted to do it. Uh, we li- we were born in Kerala, and uh, I studied some in Banaras Hindu University.
आपने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है?
Uh, ah, medical school किया, uh, but forgot भूल गया my Hindi, uh, so uh, that was it.
जी जी। तो कितने टाइम बाद आपका इंडिया आना हुआ है?
Uh, this is uh, four years, four years, four years.
फोर इयर्स के बाद।
Yeah, yeah.
कैसा एक्सपीरियंस लग रहा है, क्योंकि अभी तो आप इस ट्रेन में आई हैं?
I love my India.
<laughs> I love my India. We went to Amritsar yesterday. We went to the Wagah border, and uh, it was an exciting experience. Very, very nice. We loved it.
आप समझ सकते हैं जो पर्यटक हैं, जो इस ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं, जो यात्री हैं, बेहद खुश नज़र आ रहे हैं इस ट्रेन की अगर बात की जाए यहाँ पर यात्रा करके। फिलहाल हम रेस्टोरेंट में मौजूद थे, अब आपको लिए चलते हैं इस ट्रेन के कमरों में और दिखलाते हैं कि क्या स्थिति वहाँ पर है। palace on wheels की अगर बात की जाए तो यहाँ पर यात्रियों के लिए बेहतर खाने के अलावा उनकी सेहत का भी ख्याल रखा जा रहा है। जैसा कि रेस्टोरेंट में जब हम गए थे तो उन्होंने हमें बताया कि यहाँ पर यात्रियों के मनपसंद व्यंजन की व्यवस्था है और जिस तरीके से वो डिमांड करेंगे उनको व्यंजन दिया जाएगा, लेकिन इसके अलावा उनकी सेहत का भी भरपूर ख्याल रखा जा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्रेडमिल लगाई गई है कि यात्रियों को अगर अपनी सेहत की फ़िक्र है तो ट्रेडमिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो साइकिल यहाँ पर है, साइकिलिंग कर सकते हैं अपनी फिटनेस को ध्यान में रखते हुए, यानी कि भरपूर आप खाइए, भरपूर आप अपनी पूरी यात्रा का लुत्फ लीजिए, लेकिन सेहत से भी खिलवाड़ मत कीजिए, सेहत का भी इस यहाँ पर ध्यान रखा गया। और आप देख सकते हैं कि बोगी में किस तरीके से इस जिम को बनाया गया है कि जो भी यात्री इस ट्रेन में सफ़र करें वो आराम से अपनी सेहत का ख्याल रखें। और यहाँ पर ट्रेडमिल और साइकिल है, इसके अलावा यहाँ पर स्पा भी बनाया गया है ताकि यात्री अपने आप को पूरी तरीके से आराम दे सकें। जहाँ तक स्पा की बात है, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं अरुण जी, उनसे जानते हैं अगर स्पा की बात की जाए तो क्या व्यवस्था की गई और यात्रियों को किस तरीके से इसका फ़ायदा मिलेगा।
एक्चुअली यहाँ पे स्पा में काफ़ी सारे थेरेपीज़ हैं जिससे अपना एक तो बॉडी भी सही रहता है, अपना ब्लड सर्कुलेशन हो गया, अपना जो भी रूटीन होता है वो सारा सही रहता है, बॉडी का मेंटेन सही रहता है।
जी।
जी।
तो एक बार में कितने यात्रियों के लिए यहाँ पर संभव हो पाएगा स्पा?
यहाँ पे एक बार में दो दो यात्रियों के लिए संभव हो पाएगा क्योंकि अपने पास दो ही रूम है।
जी। जी, स्पा रूम।
तो यस सर।
तो आप समझ सकते हैं कि दो स्पा रूम हैं और एक बार में या दो यात्री यहाँ पर स्पा का फ़ायदा उठा सकेंगे। इसके अलावा जिम की भी सुविधा है, यानी कि आपके घूमने खाने के साथ-साथ सेहत का भी इस ट्रेन में ख्याल रखा गया है, यानी कि पटरियों पर जो महल दौड़ रहा है ये आपकी सेहत का भी पूरी तरीके से ख्याल रख रहा है। अगर बात की जाए तो पटरियों पर चलने वाले इस महल को अलग-अलग रजवाड़ों का नाम दिया गया है। इस समय हम किशनगढ़ के रजवाड़े के रूम के बाहर हैं, जैसे कि अलग-अलग नाम हैं, तो हम अंदर चलते हैं, देखते हैं किस तरीके से अंदर व्यवस्था की गई है। आप देख सकते हैं कि अंदर का इंटीरियर बेहद ही शानदार है और जिस तरीके से राजा रजवाड़े अपना जीवन जीते थे, कुछ ऐसी स्थिति यहाँ पर आपको नज़र आएगी। यहाँ पर दो बेड हैं, पीछे आप देख लीजिए पेंटिंग लगाई गई है और बहुत शानदार तरीके से इस रूम को जो है वो सजाया गया है। कोई भी नहीं कह सकता कि ये किसी ट्रेन की बोगी में वो मौजूद है। ऐसा लगता है मानो किसी फाइव स्टार होटल के आप किसी रूम में हो या किसी महल में हो। और पूरी तरीके से वॉशरूम से लेकर आप देख सकते हैं कि रूम तक को कुछ इस तरीके से बनाया गया है। वॉशरूम को भी कुछ इस तरीके से साफ सुथरा यहाँ पर रखा गया है। और अगर बात की जाए तो यहाँ पर अलमारी त-, भी दी गई है ताकि जो यात्री यहाँ पर आए, अ, अपने सामान को सुरक्षित तौर पर इस अलमारी में रख सकें। अलमारी में लॉकर तक की यहाँ पर सुविधा दी गई है कि यात्री लॉकर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से palace on wheels में आप देख सकते हैं कि किस तरीके की सुविधाएं दी गई हैं। आ, इस ट्रेन में चौदह बोगियां हैं। हर बोगी को एक रजवाड़े का नाम दिया गया है। फिलहाल हम किशनगढ़ रजवाड़े में मौजूद हैं, यानी कि आपको अगर राजा रजवाड़ों की ज़िंदगी पसंद है तो शायद इस ट्रेन में वो ज़िंदगी जब तक ये ट्रेन चलेगी आप जी सकते हैं।